हरे कृष्णा। आज हम srimad Bhagavatam स्कंद एक अध्याय सोलह इसके पच्चीसवें श्लोक से पढ़ना शुरू करेंगे। धरण्य उवाच, भवान ही वेद तत्सर्वं यन्मां धर्मानुपृच्छसि चतुर्भिर्वत्से येन पादैर्लोकसुखावहे। गाय के रूप में पृथ्वी देवी ने बैल रूप में धर्म के रूप में पुरुष को इस प्रकार उत्तर दिया, हे धर्म, आपने मुझसे जो भी पूछा है वह आपको ज्ञात हो जाएगा। मैं आपके उन सभी प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करूंगी। कभी आप भी अपने चारों पांवों द्वारा पालित थे और आपने श्री भगवान की कृपा से संपूर्ण विश्व में सुख की वृद्धि की थी। तात्पर्य, धर्म के नियमों की स्थापना श्री भगवान स्वयं करते हैं और ऐसे नियमों को कार्यान्वित करने वाले हैं धर्मराज या यमराज। ऐसे नियम सत्ययुग में पूर्ण रूप से काम करते हैं। त्रेता युग में इनमें एक चौथाई कमी आ जाती है, द्वापर युग में आधी कमी आती है और कलयुग में ये एक चौथाई रह जाते हैं और धीरे धीरे घटकर शून्य पर आ जाते हैं। तब प्रलय हो जाता है। विश्व में सुख धार्मिक नियमों के पालन के अनुपात में मिलता है, चाहे वह व्यक्तिगत रूप से हो या सामूहिक रूप से। सर्वश्रेष्ठ शौर्य यही होगा कि सभी प्रकार की विषमताओं के होते हुए भी धर्म को धारण किया जाए। इस प्रकार मनुष्य अपने जीवन काल में सुखी हो सकता है और अंततः भगवत धाम को लौट सकता है। श्लोक नंबर छब्बीस। सत्यम शौचम दया क्षांति सत्यागः संतोष आर्जवम शमो दम स्तपः साम्यम तितिक्षोप रतिश्रुतम। श्लोक नंबर सत्ताईस। ज्ञानम विरक्तिर ऐश्वर्यम शौर्यम तेजो बलम स्मृति स्वातंत्र्यम कौशलम कांति धैर्यम मार्दवमेव च। श्लोक नंबर अट्ठाईस। प्रागल्भ्यम प्रश्य शीलम सह ओजो बलम भगः गांभीर्य स्थैर्यमास्तिक्यम कीर्तिमानो नः कृतिः। श्लोक नंबर उनतीस। एते चान्य च भगवन्नित्या यत्र महागुणाः पार्थ्र्या महत्त्वमिच्छभृदन वियन्ति स्म कर्हिचित्। श्लोक नंबर तीस। तेनाहं गुणपात्रेण श्रीनिवासेन सांप्रतं शोचामि रहितं लोकं पापमना कलिनेक्षितम्।
उनमें निम्नलिखित गुण तथा अन्य अनेक दिव्य गुण पाए जाते हैं जो शाश्वत रूप से विद्यमान रहते हैं और उनसे कभी विलग नहीं होते। ये हैं नंबर एक सच्चाई, दूसरा स्वच्छता, तीसरा दूसरे के दुखों को सह न पाना, चौथा क्रोध को नियंत्रित करने की शक्ति, पांचवा आत्मतुष्टि, छठा निष्कपटता, सातवां मन की स्थिरता, आठवां इंद्रियों का संयम, नौवां उत्तरदायित्व, दसवां समता, ग्यारहवां सहनशीलता, बारहवां समदर्शिता, तेरहवां आज्ञाकारिता, चौदह ज्ञान, पंद्रह इंद्रिय भोग से अनासक्ति, सोलह नायकत्व, सत्रह बहादुरी, अठारह प्रभाव, उन्नीस असंभव को संभव बनाना, बीस कर्तव्य पालन, इक्कीस पूर्ण स्वतंत्रता, बाईस कार्य कुशलता, तेईस पूर्ण सौंदर्य, चौबीस धैर्य, पच्चीस दयालुता, छब्बीस उदारता, सत्ताईस विनय, अट्ठाईस शील, उनतीस संकल्प, तीस ज्ञान की पूर्णता, इकतीस उपयुक्त दक्षता, बत्तीस समस्त भोग विषयों का स्वामित्व, तैतीस प्रसन्नता, चौंतीस स्थिरता, पैंतीस आज्ञाकारिता, छत्तीस यश, सैंतीसवां पूजा, अठतीसवां निर्भीमानिता, उनतालीस अस्तित्व श्री भगवान के रूप में, चालीस शाश्वतता। समस्त सत्व तथा सौंदर्य के स्रोत पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण ने इस धरा पर अपनी दिव्य लीलाएं बंद कर दी हैं। उनकी अनुपस्थिति में कली ने सर्वत्र अपना प्रभाव फैला दिया है। अतएव मैं संसार की यह दशा देखकर अत्यंत दुखी हूँ। तात्पर्य, भले ही पृथ्वी को चूर्ण चूर्ण करके इसके परमाणुओं को गिन लिए जाएं तो भी श्री भगवान के दिव्य गुणों का अनुमान लगाना दुष्कर होगा। कहा जाता है कि भगवान अनंत देव अपनी अनंत जीवाओं से परमेश्वर के दिव्य गुणों का गान करने का प्रयास करते हैं, किंतु श्री भगवान के गुणों का अनुमान लगा पाना अनंत वर्षों के पश्चात भी संभव नहीं हो पाया। श्री भगवान के गुणों के विषय में उपर्युक्त कथन उतनी ही दूर तक सत्य है जहाँ तक मनुष्य उन गुणों को देख पाता है, किंतु यदि इतने ही गुण मान लिए जाएं तो भी वे कई उपशीर्षकों में विभाजित किए जा सकते हैं। श्रील जीव गोस्वामी के अनुसार तीसरे गुण अर्थात दूसरों के दुखों को ना सह पाना के दो उपविभाग हो सकते हैं। नंबर एक, शरणागत जीवों की रक्षा तथा दूसरा भक्तों के लिए शुभकामनाएं। srimad Bhagavad Gita में श्री भगवान कहते हैं कि वे चाहते हैं कि प्रत्येक जीव उन्हीं की शरण में आए और वे आश्वस्त करते हैं कि जो मनुष्य ऐसा करेंगे उनके वे समस्त पापों से रक्षा करेंगे। जो शरणागत नहीं है वे श्री भगवान के भक्त नहीं हैं और इस प्रकार हर एक को विशेष संरक्षण प्रदान नहीं किया जाता है।
किंतु भक्तों के साथ उनकी समस्त शुभकामनाएं रहती हैं और जो मनुष्य वास्तव में उनकी दिव्य प्रेमामयी सेवा में संलग्न रहते हैं, श्री भगवान उन पर विशेष ध्यान देते हैं। वे ऐसे शुद्ध भक्तों का मार्गदर्शन करते हैं जिससे वे अपने कर्तव्यों का पालन करते हुए भगवत धाम लौटने में समर्थ हो सकें। समता से श्री भगवान हर एक पर समान रूप से दयालु हैं। जिस प्रकार से सूर्य हर एक को समान रूप में अपनी किरणें वितरित करता है, फिर भी ऐसे अनेक मनुष्य होते हैं जो सूर्य की किरणों का लाभ नहीं उठा पाते। इसी प्रकार श्री भगवान कहते हैं कि उनके शरणागत होना एक प्रकार से सुरक्षा का आश्वासन है, किंतु जो अभागे हैं वे इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं कर पाते और इस प्रकार भौतिक कष्टों को भोगते रहते हैं। इस प्रकार यद्यपि श्री भगवान सबके समान रूप से शुभचिंतक हैं, तो भी अभागे जीव कुसंगति के कारण ही उनके उपदेशों को पूर्ण रूप से स्वीकार नहीं कर पाते। इसके लिए श्री भगवान को कभी भी दोषी नहीं ठहराया जा सकता। वे केवल भक्तों के शुभचिंतक कहलाते हैं। वे अपने भक्तों के पक्षपाती प्रतीत होते हैं, किंतु वास्तविकता तो यह है कि वह जीव पर निर्भर करता है कि ये वह श्री भगवान के समान व्यवहार को स्वीकार करे या ठुकरा दे। श्री भगवान कभी अपने वचनों से मुकरते नहीं। जब वे सुरक्षा का आश्वासन दे देते हैं तो चाहे जो भी हो, वे अपने वचनों को पूरा करते हैं। यह शुद्ध भक्त का कर्तव्य है कि श्री भगवान या श्री भगवान के प्रमाणिक प्रतिनिधि अर्थात गुरु ने उस पर जो भार सौंपा है वह उसे पूरा करने हेतु दृढ़ रहे। शेष तो श्री भगवान अबाध रूप से पूरा करेंगे। श्री भगवान का उत्तरदायित्व भी अद्वितीय है। श्री भगवान का कोई उत्तरदायित्व नहीं है, क्योंकि उनके समस्त कार्य उनके द्वारा नियुक्त की गई विभिन्न शक्तियों द्वारा संपन्न होते हैं। फिर भी वे अपनी दिव्य लीलाओं का प्रदर्शन करते समय कुछ स्वैच्छिक जिम्मेदारियां निभाते हैं। बालक के रूप में वे ग्वाल बाल की भूमिका निभा रहे थे। उन्होंने नंद महाराज के पुत्र के रूप में अपनी जिम्मेदारी बहुत अच्छे से निभाई। इसी प्रकार जब वे महाराज वसुदेव के पुत्र रूप में क्षत्रिय की भूमिका निभा रहे थे, तब उन्होंने शूरवीर क्षत्रिय की संपूर्ण निपुणता दिखलाई। प्राय सदा ही क्षत्रिय राजा को युद्ध जीतकर या हरण करके पत्नी प्राप्त करनी होती थी। इस प्रकार का आचरण क्षत्रिय के लिए प्रशंसनीय होता था, क्योंकि क्षत्रिय को अपनी होने वाली पत्नी के समक्ष बहादुरी का प्रदर्शन करना होता था, जिससे क्षत्रिय पुत्री अपने होने वाले पति के पराक्रम को देख सके। यहाँ तक कि भगवान श्री रामचंद्र को भी अपने विवाह के समय ऐसे ही शौर्य का प्रदर्शन करना पड़ा। उन्होंने सबसे मजबूत धनुष हर धुनर को तोड़ा और समस्त ऐश्वर्य की जननी सीता देवी को वरण किया। क्षत्रियत्व का प्रदर्शन विवाह उत्सव के समय ही होता है और ऐसे युद्ध में कोई दोष नहीं होता। भगवान श्री कृष्ण ने अपने उस इस उत्तरदायित्व को भी पूर्ण रूप से निभाया, क्योंकि यद्यपि उनकी सोलह हजार से अधिक पत्नियां थीं, किंतु उन्होंने हर एक को पाने हेतु वीर क्षत्रिय की भांति युद्ध किया था। सोलह हजार पत्नियों के लिए सोलह हजार बार युद्ध करना श्री भगवान के लिए ही संभव था। इसी प्रकार उन्होंने प्रत्येक लीला के प्रत्येक कार्य में पूरी जिम्मेदारी दिखाई। चौदहवां गुण है ज्ञान, जिसे पुनः पांच उपविभागों में बांटा जा सकता है, अर्थात नंबर एक बुद्धि, दूसरा कृतज्ञता, तीसरा देश काल तथा वस्तु के अनुसार परिस्थितियों को समझने की शक्ति, चौथा हर वस्तु का पूर्ण ज्ञान तथा पांचवा आत्मज्ञान। जो अल्पज्ञ होते हैं वे ही अपने उपकारियों के प्रति कृतज्ञ होते हैं, लेकिन श्री भगवान तो स्वयं के अतिरिक्त अन्य किसी से कोई लाभ नहीं चाहते, क्योंकि वे स्वयं संपूर्ण हैं, फिर भी वे अपने भक्तों की अनन्य सेवा से लाभान्वित अनुभव करते हैं। श्री भगवान अपने भक्तों के प्रति ऐसी सरल अप्रतिबंधित सेवा के लिए कृतज्ञता का अनुभव करते हैं और सेवा द्वारा प्रतिदान करते हैं। यद्यपि भक्त के मन में ऐसी कोई इच्छा नहीं होती, श्री भगवान की दिव्य सेवा भक्त के लिए अपने में ही दिव्य लाभ है। अतएव भक्त को श्री भगवान से किसी वस्तु की आशा नहीं होती। वैदिक नीति वाक्य सर्वम खाली वदम ब्रह्म के आधार पर श्री भगवान अपने तेज की सर्वव्यापी किरणों द्वारा, जिन्हें ब्रह्म ज्योति कहते हैं, प्रत्येक वस्तु के अंदर या बाहर सर्वव्यापी भौतिक आकाश की तरह व्याप्त है और इस प्रकार वे सर्वज्ञ भी हैं। जहाँ तक श्री भगवान के सौंदर्य की बात है, उनमें कुछ विशिष्ट लक्षण पाए जाते हैं जिनसे वे अन्य समस्त जीवों से भिन्न हैं, किंतु इनके अतिरिक्त उनके कुछ विशिष्ट सुंदर लक्षण अत्यंत आकर्षक हैं, जिनसे परमेश्वर की सर्वसुंदर कृति राधा रानी का मन भी आकृष्ट हो जाता है। अतएव वे मदन मोहन कहलाते हैं, अर्थात वे जो कामदेव के मन को भी आकृष्ट करने वाले हैं। श्रीला जीव गोस्वामी प्रभु ने श्री भगवान के अन्य दिव्य गुणों का भी विश्लेषण किया है और वे इसकी पुष्टि करते हैं कि भगवान श्री कृष्ण पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान पर ब्रह्मा हैं। वे अपनी अचिंत्य शक्तियों के कारण सर्वशक्तिमान हैं। अतएव वे योगेश्वर अर्थात समस्त योगिक शक्तियों के सर्वोपरि स्वामी हैं। योगेश्वर होने के कारण उनका शाश्वत स्वरूप आध्यात्मिक है। शाश्वतता ज्ञान तथा आनंद का सम्मिश्रण है। अभक्तगण उनके ज्ञान की अद्भुत प्रकृति को नहीं समझ सकते, क्योंकि वे उनके ज्ञान के शाश्वत रूप तक पहुंचकर संतुष्ट हो जाते हैं।
समस्त महापुरुष उनके जैसे ज्ञानवान बनने की आकांक्षा करते हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि अन्य समस्त ज्ञान सदैव अपर्याप्त, परिवर्तनशील तथा सीमित है, किंतु श्री भगवान का ज्ञान सदैव स्थिर तथा अगाध है। श्रीला सूत गोस्वामी ने srimad Bhagavatam में इसकी पुष्टि की है कि यद्यपि द्वारका के निवासी नित्य ही श्री भगवान के दर्शन करते थे, तो भी वे उन्हें पुनः पुनः देखने हेतु उत्सुक रहते थे। जीव श्री भगवान के गुणों की सराहना अंतिम लक्ष्य के रूप में तो कर सकते हैं, किंतु वे कभी उनकी समता नहीं कर सकते। यह भौतिक जगत महत तत्व की उपज है, जो श्री भगवान के कारण सागर में योग निद्रा की स्वप्न अवस्था है। फिर भी यह संपूर्ण सृष्टि उन्हीं से उत्पन्न प्रतीत होती है। इसका अर्थ यह हुआ कि श्री भगवान की स्वप्न अवस्था भी वास्तविक अभिव्यक्ति है। अतएव वे हर वस्तु को अपने दिव्य नियंत्रण में ला सकते हैं। वे जब कभी और जहाँ कभी भी प्रकट होते हैं, अपने पूर्ण रूप में प्रकट होते हैं। पूर्वाद में जो कुछ कहा गया है वह सब होते हुए श्री भगवान सृष्टि का व्यापार गतिमान रखते हैं और ऐसा करते हुए वे अपने उन शत्रुओं को भी मोक्ष प्रदान करते हैं जिन्हें उन्होंने स्वयं मारा है। वे सर्वोपरि मुक्त आत्मा के लिए भी आकर्षक हैं। अतएव वे सभी देवताओं में महान ब्रह्मा तथा शिव जैसे देवताओं द्वारा भी पूज्य हैं। यहाँ तक कि अपने पुरुष अवतार में भी वे सृजनशीलता के स्वामी हैं। भौतिक सृजनशीलता उनकी अध्यक्षता में कार्यशील रहती है, जिसकी पुष्टि srimad Bhagavad Gita 9.10 में हुई है। वे भौतिक शक्ति के नियंत्रक कुंजी समान हैं और असंख्य ब्रह्मांडों में भौतिक शक्ति के नियंत्रण हेतु वे समस्त ब्रह्मांडों में असंख्य अवतारों के मूल कारण हैं। अन्य ब्रह्मांडों में अन्य अवतारों के अतिरिक्त केवल एक ब्रह्मांड में मनु के पाँच लाख से अधिक अवतार होते हैं, लेकिन आध्यात्मिक जगत में जो महत्व तत्व के परे हैं, अवतारों का कोई प्रश्न ही नहीं उठता। लेकिन विभिन्न वैकुंठ लोकों में श्री भगवान के पूर्ण अंश होते हैं। वैकुंठ लोक में महत तत्व के असंख्य ब्रह्मांडों के अंदर पाए जाने वाले ग्रहों से तिगुनी संख्या में ग्रह हैं और श्री भगवान के जितने भी नारायण रूप हैं वे सब उनके वसुदेव स्वरूप के अंश हैं। इस प्रकार वे एक साथ वासुदेव श्री नारायण तथा श्री कृष्ण हैं। वे श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेव हैं, एक में सब। अतएव कोई चाहे कितना महान क्यों ना हो, श्री भगवान के गुणों की गणना नहीं कर सकता।
श्लोक नंबर इकतीस। आत्मानं चानुशोचामि भवन्तं चामरोक्तमं देवान पितॄनृषीन् साधून सर्वान् वर्णास्तथा श्रमाण। हे देवताओं में श्रेष्ठ, मैं अपने विषय में तथा आपके विषय में और उसी के साथ साथ सभी देवताओं, ऋषियों, पितृलोक के निवासियों, भगवत भक्तों तथा वर्णाश्रम धर्म के पालक सभी मनुष्यों के विषय में भी सोच रही हूँ। तात्पर्य, मानव जीवन को पूर्ण बनाने में मनुष्यों, देवताओं, ऋषियों, पितृलोक के निवासियों, भगवत भक्तों तथा वर्णाश्रम धर्म की वैज्ञानिक पद्धति का योगदान रहता है। अतएव मानव जीवन तथा पशु जीवन में जो अंतर है वे वह वर्णाश्रम धर्म की वैज्ञानिक प्रणाली से प्रारंभ होता है, जिसका मार्गदर्शन देवताओं के लिए ऋषियों के अनुभव द्वारा होता है और जो धीरे धीरे उठता हुआ परम पूर्ण सत्य, पूर्ण परमेश्वर भगवान श्री कृष्ण के साथ नित्य संबंध की स्थापना तक पहुंचता है। जब ईश्वरकृत वर्णाश्रम धर्म जो पशु चेतना का मानव चेतना में और मानव चेतना का ईश चेतना में विकास के निमित्त होता है, मूर्खों की प्रगति द्वारा छिन्न कर दिया जाता है। तब शांतिपूर्ण प्रगतिशील जीवन का समस्त ढांचा चरमरा जाता है। कलयुग में विषधर सर्प का प्रथम आक्रमण ईश्वरकृत वर्णाश्रम धर्म पर होता है। फलस्वरूप योग्य ब्राह्मण शूद्र कहलाने लगता है और शूद्र की योग्यता वाला ब्राह्मण बन जाता है। यह सब जन्म के झूठे अधिकार से होता है। जन्म के धावे से ब्राह्मण बनना प्रमाणिक नहीं है, भले ही इससे किसी एक शर्त की पूर्ति होती हो। ब्राह्मण की वास्तविकता योग्यता तो मन तथा इंद्रियों को वश में करना तथा धैर्य, सरलता, स्वच्छता, ज्ञान, सत्य, भक्ति तथा वैदिक शास्त्रों के प्रति श्रद्धा इत्यादि है। आधुनिक युग में आवश्यक योग्यता पर विचार नहीं किया जाता। यहाँ तक कि श्री रामचरित मानस के अत्यंत लोकप्रिय रचयिता द्वारा भी झूठे जन्म अधिकार को समर्थन नहीं दिया जाता है। यह सब कलयुग का प्रभाव है। अतएव गोरु पृथ्वी माता दयनीय दशा पर शोक व्यक्त कर रही थी। श्लोक नंबर बत्तीस एवं तैतीस। ब्रह्मादयो बहुतिथम यद पांग मोक्ष कामास्तपः समचरण भगवत प्रपन्नः सा श्री स्ववास समर विंदवनम विहाय यत पादसो भगलमलम भजते नु रक्ता। श्लोक नंबर तैतीस। तस्याः मब्जकुलिशांकुश केतुकेतेः श्रीमत्पदेर्भगवतः समलंकृतांगी श्रीनत्यरोच उपलभ्य ततो विभूतिं लोकान् स मां व्यसृज दूत संयतीं तदन्ते।
सौभाग्य की देवी लक्ष्मी जी, जिनकी कृपा कटाक्ष के लिए ब्रह्मा जैसे देवता तरसा करते थे और जिनके लिए वे दिन में अनेक बार श्री भगवान के शरणागत होते थे, वे कमल वन के अपने निवास स्थान को त्याग कर भी श्री भगवान के चरण कमलों की सेवा में संलग्न हुई थी। मुझे वे विशिष्ट शक्तियाँ प्राप्त हुई थी जिनसे मैं श्री भगवान के चरण कमलों के चिन्ह, ध्वज, वज्र, अंकुश तथा कमल से अलंकृत होकर तीनों लोकों की संपत्ति को परास्त कर सकती थी। लेकिन अंत में जब मैंने अनुभव किया कि मैं कितनी भाग्यशालिनी हूँ, तब श्री भगवान ने मुझे त्याग दिया। तात्पर्य, संसार का सौंदर्य तथा ऐश्वर्य श्री भगवान की कृपा से ही बढ़ सकता है, किसी मानवकृत योजना से नहीं। जब भगवान श्री कृष्ण इस पृथ्वी पर विद्यमान थे, तब उनके चरण कमल के विशिष्ट चिन्ह धूलि पर अंकित होते थे, जिस विशेष कृपा के कारण संपूर्ण पृथ्वी यथासंभव भरी पूरी रहती थी। दूसरे शब्दों में नदियाँ, समुद्र, वन, पर्वत तथा खाने जो मनुष्यों तथा पशुओं की आवश्यकताओं को पूरा करने वाली हैं, अपने अपने कर्तव्यों को भली भांति पूरा कर रही थी। अतएव पृथ्वी की समृद्धि ब्रह्मांड के तीनों लोकों के अन्य सभी ग्रहों की समृद्धि से बढ़कर थी। अतएव मनुष्य को चाहिए कि वह पृथ्वी पर श्री भगवान से सदैव कृपा बनाए रखने की याचना करे, जिससे हमें उनकी अहेतुकी कृपा प्राप्त हो और हमें जीवन की समस्त सुविधाएँ प्राप्त हों, जिससे हम सुखी रहें। कोई यह प्रश्न कर सकता है कि जब पृथ्वी पर अपना कार्य पूर्ण हो जाने पर श्री भगवान पृथ्वी छोड़कर अपने धाम चले जाते हैं, तो फिर हम उन्हें किस प्रकार रोक सकते हैं? इसका उत्तर यह होगा कि श्री भगवान को रोकने की कोई आवश्यकता नहीं होती। श्री भगवान सर्वव्यापी होने के कारण हमारे बीच उपस्थित हो सकते हैं यदि हम उन्हें चाहते हैं। यदि हम श्रवण, कीर्तन, स्मरण इत्यादि द्वारा उनकी भक्ति में अनुरक्त रहें तो वे सदैव हमारे साथ रह सकते हैं, क्योंकि वे सर्वव्यापी हैं। संसार की कोई ऐसी वस्तु नहीं है जिससे श्री भगवान जुड़े हुए ना हों। हमें चाहिए कि हम जुड़ने के इस संबंध को ढूंढ निकालें और अपराध रहित सेवा द्वारा उनसे जुड़ जाएँ। हम उनके दिव्य शब्दोच्चारण द्वारा उनसे जुड़ सकते हैं। श्री भगवान का पवित्र नाम तथा स्वयं श्री भगवान एक ही हैं और जो कोई निरअपराध भाव से श्री भगवान के पवित्र नाम का कीर्तन करता है, उसे तुरंत अनुभूति होती है कि श्री भगवान उसके समक्ष उपस्थित हैं। जब रेडियो ध्वनि के संपदन से हम ध्वनि की आंशिक अनुभूति प्राप्त कर सकते हैं, तो फिर दिव्य ध्वनि को बार बार उच्चारित करके हम निश्चय ही श्री भगवान की उपस्थिति का अनुभव कर सकते हैं।
इस युग में जब प्रत्येक वस्तु कली के कलमश से दूषित है, शास्त्रों का आदेश है तथा भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु ने भी यही उपदेश दिया है कि श्री भगवान के पवित्र नाम के कीर्तन से हम तत्काल कलमश से रहित हो सकते हैं और क्रमशः दिव्य पद तक ऊपर उठकर भगवत धाम वापस जा सकते हैं। भगवान नाम का निरपराध रूप से कीर्तन करने वाला भक्त साक्षात श्री भगवान के समान शुभ होता है और संसार भर में भगवत भक्तों के विचरण करने से संसार के संपूर्ण कष्ट दूर हो सकते हैं। मात्र श्री भगवान के पवित्र नाम के कीर्तन के प्रचार प्रसार द्वारा ही हम कलयुग के दुष्प्रभावों से बच सकते हैं। श्लोक नंबर चौंतीस। यो वे ममाति भरमासुर वंशराज्ञा क्षोहिणीशतमपानुददात्मतन्त्रः त्वां दुःसस्त मून पद्मात्मनि पौरुषेण संपादयन् यदुषु रम्यमबिभ्रदंगम। हे धर्म पुरुष, मैं नास्तिक राजाओं द्वारा नियोजित अत्यधिक सैन्य समूह के भार से बोझिल हो उठी थी और अब श्री भगवान की कृपा से उससे उभर सकी हूँ। इस प्रकार आप भी कष्टपद अवस्था में थे और खड़े भी नहीं हो सकते थे। इस प्रकार आपको भी उबारने हेतु यदुवंश में वे अपनी अंतरंगी शक्ति से अवतरित हुए थे। तात्पर्य, असुरगण दूसरे के सुख को लूटकर भी इंद्रिय तृप्ति का जीवन बिताना चाहते हैं। इस आकांक्षा की पूर्ति हेतु असुरगण विशेषतया नास्तिक राजा या राज्य के प्रशासनिक अधिकारी अपने आप को अत्यंत घातक अस्त्रों से सज्जित करके शांतिपूर्ण समाज में युद्ध कराना चाहते हैं। उन्हें आत्मश्लाघा के अतिरिक्त जीवन में अन्य कोई अभिलाषा नहीं रहती। इस प्रकार पृथ्वी माता सैन्य शक्ति में अत्यधिक वृद्धि के कारण अत्यधिक बोझिल अनुभव करती है। असुरों की वृद्धि होने से धर्मात्मा मनुष्य विशेषतया भक्त या देवता दुखी होते हैं। ऐसी परिस्थिति में श्री भगवान इन अवांछित असुरों को नष्ट करने तथा धर्म की पुनः स्थापना करने हेतु अवतरित होते हैं। भगवान श्री कृष्ण का यही उद्देश्य था और इसे उन्होंने पूरा किया। श्लोक नंबर पैंतीस। का वा सहेत विरहम पुरुषोत्तमस्य प्रेमावलोकरु चिर अस्मित वल्गुजल्पे स्थैर्यं समान महर मधुमानिनीनां रोमोत्सवो मम यदिंगी विटकिंगताया। अतएव ऐसा कौन है जो उन पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के विरह की व्यथा को सह सकता है। वे अपनी प्रेम भरी मीठी मुस्कान, सुहावनी चितवन तथा मीठी मीठी बातों से सत्यभामा जैसी प्रियतमाओं की गंभीरता तथा प्रणय क्रोध को जीतने वाले थे। जब वे मेरी सतह पर चलते थे तब मैं उनके चरण कमल की धूल में मग्न हो जाती थी और फिर घास से आच्छादित हो जाती थी जो हर्ष से उत्पन्न मेरे शरीर पर रोमांच जैसा था। तात्पर्य, श्री भगवान तथा श्री भगवान की हजारों रानियों के बीच घर में से अनुपस्थिति के कारण वियोग की अनेक संभावनाएं थी, लेकिन जहां तक पृथ्वी का संबंध है, श्री भगवान के चरण कमलों को तो पृथ्वी पर पड़ना ही था, अतएव वियोग की कोई संभावना न थी। किंतु जब श्री भगवान पृथ्वी को छोड़कर अपने दिव्य धाम चले गए तब पृथ्वी की विरह भावना अत्यंत तीव्र हो गई। श्लोक नंबर छत्तीस। त्योरेवं कथयतो पृथ्वीर धर्मयोस्तदा परीक्षा नाम राजर्षि प्राप्तः प्राचीन सरस्वतीम। जब पृथ्वी तथा धर्म पुरुष इस प्रकार बातों में संलग्न थे तब राजऋषि परीक्षित पूर्व की ओर बहने वाली सरस्वती नदी के तट पर पहुंच गए। इस प्रकार srimad Bhagavatam के प्रथम स्कंद के अंतर्गत महाराज परीक्षित ने कलयुग का सत्कार किस प्रकार किया नामक सोलहवें अध्याय के भक्ति वेदांत तात्पर्य पूर्ण हुए। हरे कृष्णा। आज का पठन हम यहीं समाप्त करेंगे और कल हम नया अध्याय शुरू करेंगे, अध्याय सत्रह है, जिसका नाम है कली को दंड तथा पुरस्कार। तब तक आप जपते रहिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरि बोल।